Hello friends, welcome back on the YouTube platform. This is Satish and you are watching my YouTube channel Angreji Academy. Today we are going to discuss the most important things, clause analysis. देखिए Clause Analysis के अंदर आज हम ये देखेंगे कि जो clauses हैं वो कैसे आपसे आपकी एग्जाम में, because आपकी एग्जाम है वो नियरेस्ट है और आपसे जो क्लोज वाला जो टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट एंड अहम रोल निभाएगा आपकी जो एग्जाम है। उसके बाद में सिंपल, कंपाउंड और Complex sentence हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए पहला जो हमारा क्वेश्चन है, Rahul said that he was innocent. अब इसके नीचे जो अंडरलाइन पार्ट दे रखा है वो नाउन क्लोज है या फिर नाउन फ्रेज है, फिर एडवर्ब क्लोज है या फिर एडजेक्टिव क्लोज है। सबसे पहले हम क्लोज, फ्रेज, उसके बाद में सिंपल, कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स, ठीक है, ये जो चीजें हैं, फ्रेज क्या होती है, क्लोज क्या होती है, simple sentence, complex sentence, compound sentence, इन सब का डिस्कशन जो है वो आपको लिंक दिया हुआ है, उसमें जाके आप उनको अच्छे से पहले समझोगे और अगर आपको समझ में हैं, आए हुए हैं तो आपको ये डिस्कस करने हैं, क्वेश्चंस देखने हैं कैसे आपसे पूछे जाएंगे, because ये जितने आपको दे रखे हैं बिल्कुल भी टफ नहीं है, बहुत ईजी है, ग्रामेटिकली रूप से ज़्यादा ईजी यही टॉपिक लगता है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है Rahul said that he was innocent. तो इसके नीचे जो अंडरलाइन दे रखा है वो अंडरलाइन वाली क्लोज कौन सी है? तो राहुल सेड, राहुल ने बोला, क्या क्या बोला है, व्हाट से रिप्लाई मिलेगा तो वो निश्चित रूप से आपका नाउन क्लोज होगा। तो यहाँ आपकी क्या बन गई, ये नाउन क्लोज बन गई और ये किसका काम कर रही है, ऑब्जेक्ट का काम कर रही है। किसका object, object of this verb. Rahul said, उसने क्या कहा, तो ये सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब हो गई, ये आपका क्या बन गया, ऑब्जेक्ट हो गया। नाउन क्लोज यहाँ पे एक ये as an object. Okay dear, तो यहाँ पे हमारा पहला आंसर ए हो गया। दूसरा देखिए यहाँ कह रहा है कि टेल मी your number, इसके नीचे अंडरलाइन दे रखा है, ये नाउन क्लोज है या फिर एडजेक्टिव क्लोज है या फिर एडवर्ब फ्रेज है या फिर नाउन फ्रेज है। This is a group of word and a group of word is called phrase. ठीक है, ए ग्रुप ऑफ वर्ड या फिर ए कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड, यहाँ पे जिसके अंदर क्या होता है, आपका सब्जेक्ट होता है, आपकी फाइनाइट वर्ब होती है, that is called clause. But यहाँ ना तो सब्जेक्ट है ना कोई क्या है, वर्ब है, कुछ भी नहीं है। इसका मतलब एक group of word is called phrase. तो यहाँ पे आपका क्या बन गया, फ्रेज बन गया। सबसे पहले तो आपको दिमाग में ये रखना है, उसके बाद में आपको ये देखना है कि ये फ्रेज है वो क्या है। तो ये नाउन फ्रेज है, क्योंकि यहाँ पे टेल मी, बताओ मुझे, व्हाट क्या बताना है, व्हाट का रिप्लाई दे रहा है, इसलिए आपका क्या बन गया यहाँ पे नाउन फ्रेज बन गया है।
You didn't hear, आपने सुना नहीं, क्या नहीं सुना, व्हाट। तो देखो व्हाट का रिप्लाई मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, व्हाट द टीचर सेड, जो टीचर ने कहा वो तुमने सुना नहीं। इसका मतलब ये भी आपका रिप्लाई दे रहा है, किसका रिप्लाई, व्हाट का रिप्लाई मिल रहा है। इसका मतलब ये क्या है, noun clause as a subject है क्या, नहीं। Noun clause as an object, ये किसका ऑब्जेक्ट है, ये इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है। यहाँ ये सब, सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब हो गई, ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया। इसका मतलब आपका आंसर आ गया B. The doctor had arrived before the patient died. अब इसके नीचे बिफोर द पेशेंट डाइड के नीचे अंडरलाइन कर रखा है, ये वाला पार्ट कौन सा है, तो सबसे पहले आपको दिमाग में ये रखना है कि ये वाली क्लोज है। अब क्लोज कौन सी है, तो देखो यहाँ पे जब भी आपको व्हेन से रिप्लाई मिले, वाई से रिप्लाई मिले, या फिर एडवर्ब जो मैनर होती हैं वो मैनर में सारे के सारे मैनर हो गया, टाइम हो गया, कंडीशन हो गया, कंपैरिजन हो गया, ये सारे के सारे एडवर्ब्स हैं। तो यहाँ डॉक्टर हैड अराइव्ड, डॉक्टर पहुंचा कब, when, before the patient died, यानी कि रोगी के मरने से पहले। तो डॉक्टर यहाँ पहुंचने की सिचुएशन बता रहा है, समय बता रहा है, टाइम इवेंट बता रहा है। तो ये वाली क्लोज कौन सी बन गई आपकी, एडवर्ब क्लोज बन गई। डी आंसर आ गया इसमें। Tell me where you live, tell me where you live, तो इसमें ये वाला पूछा है वेयर you live, तुम कहाँ रहते हो। तो देखो यहाँ पे ये प्रिंसिपल क्लोज है या फिर एडवर्ब है, नाउन है, एडजेक्टिव या फिर रिलेटिव क्लोज है। तो देखो प्रिंसिपल क्लोज तो है नहीं, क्योंकि प्रिंसिपल क्लोज क्या नहीं होती है, अपने आप में क्या होती है, इंडिपेंडेंट होती है, वो किसी भी क्लोज के ऊपर डिपेंड नहीं होती है। यहाँ टेल मी, बताना मुझे क्या, ये भी व्हाट का रिप्लाई मिल रहा है, इसका मतलब ये भी noun क्लोज हो गई। तो आपका आंसर क्या बन गया इसमें, सी, noun क्लोज बन गया। Whatever may be the result I shall do my best, whatever may be the result. अब यहाँ पे ये पूछ रहा है कि ये वाली क्लोज जो दे रखी है अंडरलाइन, वो कौन सी क्लोज है। तो देखो whatever may be the result, यहाँ आपकी I shall do my best, I shall do my best, ये आपको हाउ का रिप्लाई मिल रहा है, ठीक है। तो ये भी आपका क्या बन गया, रिजल्ट जो है वो बता रहा है। और यहाँ पे whatever may be the result, result चाहे कुछ भी हो, I shall do my best, okay. तो यहाँ आपकी जो है वो कौन सी क्लोज बनी, यहाँ आपकी एडवर्ब क्लोज बन गई है ये भी। I shall come to school, मैं स्कूल आऊंगा। Even if I am unwell, कैसे, ये भी चाहे कुछ भी हो, यहाँ पे ये वाला जो पार्ट है वो भी क्या बता रहा है आपको, एडवर्ब क्लोज बता रहा है। क्या बता रहा है, ये वाली क्लोज जो है अंडरलाइन जो क्लोज दे रखी है वो भी क्या है आपकी एडवर्ब क्लोज है। तो आंसर क्या बन गया, बी बन गया।
He gave me everything I asked for. तो देखो क्वेश्चन कितना मजेदार है। He gave me everything I asked for, जो कुछ भी मैंने मांगा। यहाँ एवरीथिंग का मतलब कोई भी यहाँ पे वस्तु की बात कर रहा है, तो यहाँ ये जो प्रोनाउन दे रखा है, एक बार हम इसको नाउन बनाते हैं। एवरीथिंग का मतलब यहाँ नाउन कुछ भी हो सकता है, उसको क्या कर रहा है यहाँ पे क्वालिफाई कर रही है clause. I asked for, I asked for का मतलब मैंने जो कुछ मांगा, क्या जो कुछ भी। यहाँ पे ये जो नाउन है इसको यहाँ पे डेफिनेट कर रही है, इसको क्वालिफाई कर रही है। इसका मतलब ये क्या हो गया, आपकी एडजेक्टिव क्लोज होगी, रिलेटिव क्लोज होगी। समझ आया डियर? तो यहाँ आपका आंसर डी बन गया इसमें। Question number 9, she is happy that you have come. She is happy that you have come, यहाँ पे दैट यू हैव कम ये जो है वो भी एडवर्ब क्लोज है। ये शी इज हैप्पी, हाउ, कैसे है वो खुश, क्योंकि यहाँ पे तुम आ चुके हो, इसलिए ये वाली एडवर्ब क्लोज है वो भी हाउ का रिप्लाई मिल रहा है हमें, तो ये बन गया एडवर्ब क्लोज। नेक्स्ट आता है 10, क्वेश्चन नंबर 10 के अंदर this is not a job. Job को यहाँ ये क्वालिफाई कर रहा है, where you feel uncomfortable, where you feel uncomfortable. तो यहाँ पे जॉब को क्वालिफाई कर रही है, तो ये वाली क्लोज आपकी कौन सी बन गई, एडजेक्टिव क्लोज बन गई, यानी कि रिलेटिव या फिर एडजेक्टिव क्लोज। आंसर आ गया डी। I kept studying, मैं पढ़ता रहा, स्टडिंग करता रहा, ठीक है, अनटिल I felt asleep, जब तक मैं ना सो जाऊं तब तक मैं पढ़ता रहा। तो यहाँ पे आपको टाइम बता रहा है, इसके अंदर कंडीशन बन रही है, ये भी adverb of, adverb clause of condition, इसलिए ये भी आपकी क्या बन गई, एडवर्ब क्लोज बन गई। यहाँ आपको टाइम इवेंट बताया जा रहा है। After the class ended we took coffee, हमने कॉफी ली, कब, ये भी व्हेन का रिप्लाई मिल रहा है ना, क्लास के एंड होने के बाद, तो this is also adverb clause. Okay dear, 13 question में आता है if you give me the proper reason, proper reason यदि तुम मुझे देते हो, I will allow you to sit here, तो दिस इज कंडीशनल क्लोज, तो we can say this is conditional clause, और कंडीशन जब यहाँ बनती है तो वो भी एडवर्ब क्लोज कहलाती है। आई हैव ए कजिन, मेरे एक कजिन है, हु इज ए डॉक्टर, यहाँ दे आ जाएगा, हु इज ए डॉक्टर, यहाँ डॉक्टर जो है किसको, कजिन की बात कर रहा है, तो ये वाली जो है वो क्वालिफाई कर रही है, इस नाउन को क्वालिफाई कर रही है, तो this is an adjective clause, या फिर एडजेक्टिव क्लोज को ही हम क्या बोलेंगे, रिलेटिव क्लोज बोलेंगे। तो आपका आंसर क्या आ गया, डी आ गया।
15 आता है whatever you order, whatever you order is fine for you. यहाँ वट एवर यू ऑर्डर ये एक सब्जेक्ट का काम कर रही है और ये ऑलरेडी एक क्लोज है, तो सब्जेक्ट का काम कर रही है, ये सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब हो गई, ठीक है, इस तरह से। फिर ये आपका क्या बन गया, नाउन क्लोज बन गया एज ए सब्जेक्ट, यहाँ सब्जेक्ट का काम कर रही है। After the interview is done, तो ये देखिए इसके अंदर भी आपका after the interview is done ये वाली जो है आपकी क्वेश्चन नंबर 16 के अंदर आपकी जो क्लोज बन रही है वो भी कौन सी क्लोज बन रही है, एडवर्ब क्लोज बन रही है। We will select the candidate, we will select the candidate, कब सेलेक्ट करना है, after the interview is done, interview होने के बाद में। तो यहाँ आपकी क्लोज कौन सी बन गई, एडवर्ब क्लोज बन गई। क्वेश्चन नंबर 17 आता है the bank, okay, that the thief robbed, चोर ने लूटा, वो बैंक, कौन सा बैंक, वो वाला बैंक जो चोरों ने लूटा था। तो यहाँ ये जो वाली जो क्लोज है वो इस बैंक को क्वालिफाई कर रही है, ये उसके बारे में बता रही है कि बैंक कौन सा, वो वाला बैंक जो चोरों ने लूटा ना वो कहाँ है, is on the top of the building. तो यहाँ इस चीज के नीचे अंडरलाइन कर रखी है, तो ये वाली कौन सी क्लोज होगी, एडजेक्टिव क्लोज होगी यहाँ पे। दैट यू आर ड्रंक, देखिए यहाँ पे ये ऑलरेडी एक सब्जेक्ट का काम कर रही है, ये वर्ब हो गया, ओके, ये जो बच गया आपके जो भी है ऑब्जेक्ट वगैरह, तो ये जो है वर्ब से पहले कौन क्या होता है, सब्जेक्ट होता है, और ये ऑलरेडी एक पूरी अपने आप में क्या एक क्लोज है, तो वो ये भी क्या कर रही है, subordinate clause a noun clause, subordinate clause and adjective clause. तो सीधा सीधा आ रहा है, ये सब्जेक्ट का काम कर रही है, तो ये क्या हो गया, सबऑर्डिनेट क्लोज है, ठीक है, और यहाँ पे ये नाउन क्लोज है, तो ये वाला ए ही आज का इसका क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा। We came upon a hut, हम उस झोपड़ी में आए, वेयर ए पजेंट लिव्ड, तो यहाँ झोपड़ी जो है उसके बारे में ये क्वालिफाई कर रही है, उसके बारे में कुछ न कुछ बता रही है, तो यहाँ पे उसकी विशेषता बता रही है, तो इसका मतलब ये वाली क्लोज कौन सी हो गई, आपकी एडजेक्टिव क्लोज होगी इसमें। Question number 20, Mohanlal died, Mohanlal died in his native village, in his native village, ये फ्रेज बन गई क्योंकि ये वाली अंडरलाइन पार्ट ही इसने पूछा ना, तो ये वाली क्लोज क्या, क्या बन गई, ये क्लोज नहीं ये फ्रेज बन गई, और ये फ्रेज बनी है तो कौन क्या बनी है यहाँ पे आपका क्या गया, एडवर्ब फ्रेज, क्या बता रहा है ये, एडवर्ब फ्रेज बन गया ये। नेक्स्ट आता है आपका tell me your number, I hope कि ये रिपीट हो गया है। टेल मी योर नंबर, तो योर नंबर इसमें पूछा है तो इसका मतलब ये भी क्या है, ये आपका फ्रेज है, तो ये क्या बन गया, नाउन फ्रेज बन गया। The reason why did this, the reason why did this, तो यहाँ ये जो रीजन है।
नाउन है और उसके बारे में ये क्या कर रहा है, विशेषता बता रहा है। इसका मतलब ये वाली क्लोज क्या बन गई, आपकी रिलेटिव क्लोज बन गई, क्योंकि इसमें एडजेक्टिव क्लोज या relative clause both are same. But यहाँ पे क्या दे रखा है, ओनली रिलेटिव ही दे रखा है, तो हमारी कौन सी क्लोज बन गई, ये रिलेटिव क्लोज बन गई यहाँ पे। नेक्स्ट आता है faced with so many problem I decided to go abroad, the underline part is, underline part है वो कौन सा है, तो देखो इसके अंदर फेस्ड है, तो ये वाली फेस्ड कोई भी फाइनाइट वर्ब नहीं है, और बाकी इसके अंदर क्या है आपका पूरा का पूरा कोई भी फाइनाइट वर्ब न होने के कारण ये ओनली क्या है, फ्रेज है ये। ओके, ये वाली कौन सी है, ये सिर्फ और सिर्फ फ्रेज है।
Search his pocket and you will find the watch. Complex sentence, यहाँ पे आपको ये दे रखा है, इसका मतलब ये है कि अगला Complex sentence में चेंज करवा रहा है। तो आपको पता है कि sentence होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, simple sentence हो गया, compound sentence हो गया और Complex sentence हो गया। तो simple sentence जिसमें एक ही फाइनाइट वर्ब होती है और compound sentence जिसमें, अ, कितनी भी फाइनाइट वर्ब हो सकती हैं और वो कंजक्शन से जुड़ता है ऑलमोस्ट, ठीक है। फिर उसके बाद में आता है Complex sentence. Complex sentence जो है वो भी वही बात है, दो या दो से अधिक जो क्लोज वो होंगी उसमें फाइनाइट वर्ब होंगी, clauses होंगी। बट यहाँ पे ये है कि एक sentence ऑलमोस्ट, सारे नहीं बता रहा मैं, ऑलमोस्ट वो दूसरे पे डिपेंड रहेगा और वह क्या बनाएगा, जो क्लोज है वह बनाएगा Complex sentence. क्लोज तो वो भी बनाता है, लेकिन दोनों वहाँ पे क्या होंगी, इसमें डिपेंडेंट क्लोज होगी, ठीक है। देखिए पहला कह रहा है कि search his pocket and you will find the watch, तो इसका जो है वो कंडीशनल sentence से जुड़ जाएगा कि if you search his pocket you will find the watch. समझ आया? If you search his pocket you will find the watch. तो यहाँ पे ये जो है वो इसके ऊपर डिपेंड हो रहा है और ये कंडीशन बन रही है। इसी जो कंडीशंस जो सेंटेंसेस होते हैं वो कौन से sentence कहलाते हैं, Complex sentence कहलाते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। समझ आ गया भाई? sentence होंगे वो तीन होंगे, सिंपल, कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स। और ऐसे ही एग्जैक्ट जो क्वेश्चंस हैं वो आपसे पूछे जाएंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है do as I tell you और you will regret it. देखिए ये जो sentence है वो पहले तो ये देखो कि ये sentence है कौन सा, तो ये जो sentence है वो कौन सा sentence हुआ, ये compound sentence हुआ और इसको Complex sentence में करवा रहा है। तो Complex sentence में करवा रहा है तो वही बात कि इसमें ये unless you do as I tell, जब तक जो है ये इसमें भी कंडीशन बन रही है, ठीक है। ये जो अनलेस का यूज है वो भी कंडीशन बनाने के लिए किया जाता है। यहाँ पे you will not If you do, मतलब ये वाला जो है इसमें कोई भी sentence एग्जैक्ट वर्ड जो है, एग्जैक्ट sentence जो है, एग्जैक्ट जो स्ट्रक्चर जो है ना वो सेट नहीं हो रही है। Complex sentence की ये वाली सेट हो रही है, ये भी कंडीशन बन रही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए you will not regret, यहाँ कह रहा है you will regret, तो ये इसका स्ट्रक्चर सही नहीं है sentence का। यह कह रहा है कि unless you do as I tell you you will regret it, जब तक मैं तेरे को कहूँ ऐसा नहीं करेगा, नहीं करते हो तो तुम्हें रिग्रेट होगा, और यहाँ पे रिग्रेट नहीं होगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये जो है sentence एग्जैक्ट नहीं हो रहा है, कंडीशन तो ये भी बना रहा है यहाँ से, इसलिए इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा, फोर होगा। Unless you do as I tell you you will regret it. Clear होगा भाई। ये sentence कौन सा हुआ, Complex sentence हुआ ये भी। उसके बाद में अगला जो sentence है, I am certain that you have made a mistake. ये जो sentence है, पहले ये देखो कि ये sentence कौन सा है, अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये sentence कौन सा है। ये sentence है कंपाउंड, सॉरी कंपाउंड में तो करवा रहा है, ये sentence है Complex sentence. कौन सा sentence हुआ, Complex sentence हुआ। ये दैट जो है इससे जुड़ रहा है, इसलिए ये Complex sentence है। अब इसको कंपाउंड में कर रहा है, तो कंपाउंड में कर रहा है तो इसका जो आंसर क्या है, you have made a mistake and I am certain of this. तुमने जो मिस्टेक तुम कर चुके हो और मैं इससे क्या हूँ, सर्टेन हूँ, एकदम आश्वस्त हूँ कि हाँ तुमने ये मिस्टेक कर दी है। तो देखिए I am certain that, मैं ये आश्वस्त हूँ कि तुमने ये मिस्टेक कर दी है। तो ये तो क्या हुआ, कॉम्प्लेक्स हो गया। अगर आपसे यही sentence बनवाता है और ये sentence आपको कॉम्प्लेक्स बनवाने के लिए दे देता है तो आपको इस तरह से चेंज करना है, ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है आपको। समझ आ गया भाई। सिंपल, कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स तीन sentence होते हैं, उनको अच्छे से समझ लेना है क्योंकि इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट आपसे पूछे जाएंगे, चाहे कोई भी एग्जाम हो। उसके बाद में नेक्स्ट आता है आपका doctor ordered Ram to stay in bed. अब यहाँ पे जो किस प्रकार का, किस पैटर्न का sentence है, डॉक्टर ने राम से कहा है कि तुम्हें बेड में स्टे होना है, तो ये किस प्रकार का sentence है, ये चीज़ हमें देखनी है। तो देखिए that doctor, यहाँ पे क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, ऑर्डर्ड वर्ब होगी, ठीक है, सब में ही है ये वो, सब में ही है सब्जेक्ट, ठीक है, हो गया यहाँ तक। उसके बाद में क्या है, यहाँ पे राम, तो राम एडजेक्टिव नहीं है, ठीक है, राम नाउन है, नाउन है, नाउन है, ठीक है, ये भी क्लियर हो गया। इसका मतलब ये एक ऑप्शन तो क्या हो गया, डिलीट हो गया। टू स्टे इन बेड, तो अब ये टू स्टे क्या हो गया भाई, टू इन्फिनेटिव हो गया यहाँ पे।
ये क्या हो गया, टू इन्फिनिटिव हो गया। इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पे जो आंसर है यहाँ पे जो है इन्फिनिटिव नहीं है, ये टू इन्फिनिटिव है। इन्फिनिटिव भी दो प्रकार की होती हैं, एक होती है बेर इन्फिनिटिव, एक होती है टू इन्फिनिटिव। यहाँ पे अगर आप लोग लोगों ने नहीं पढ़ा है, नॉन फाइनाइट जो वर्ब होती है उसके दो भाग, नॉन फाइनाइट वर्ब जो होती है उसके तीन भाग होते हैं। जिरेंड होता है, उसके बाद में आपका आता है इन्फिनेटिव होता है, उसके बाद में आता है पार्टिसिपल होता है। तो जिरेंड के बाद में दूसरा कौन सा हुआ, इन्फिनेटिव हुआ। तो इन्फिनेटिव भी दो प्रकार का होता है, टू इन्फिनेटिव और बेर इन्फिनेटिव। तो ये वाला कौन सा हुआ, टू इन्फिनेटिव हो गया। तो आंसर क्या हो गया, देखिए आप कह सकते हो कि सर ये भी तो हो सकता है, लेकिन इसमें अगले ने क्या दिया है, सिर्फ इन्फिनेटिव वर्ब दिया है। अब कौन सी है इन्फिनेटिव वर्ब भी दो प्रकार की होती है ना, कौन सी, बेर और टू। तो इसमें आपका जो आंसर है वो ये वाला राइट होगा, आंसर नंबर दो इज क्लियर, ठीक है। उसके बाद में next, today even a blank sheet of paper is in danger of being considered a work of art. इसको आइडेंटिफाई करना है कि ये किस पैटर्न का sentence है, जो भी अंडरलाइन किया हुआ है वो। अब देखो इसके अंदर सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट से पहले ये वाला क्या हो गया, टुडे क्या है, एडवर्ब है, इसका मतलब पहले एडवर्ब है, ठीक है, तो ये एडवर्ब हो गया। Even a blank sheet of paper ये सब्जेक्ट हो गया, ये यहाँ पे क्या होगी, वर्ब होगी, लिंकिंग वर्ब। और लिंकिंग वर्ब अपने आगे क्या लेती है, लिंकिंग वर्ब क्या लेती है, कॉम्प्लीमेंट। तो answer number two is right, clear हो गया। टुडे एडवर्ब होगी, even a blank sheet of paper ये वाला जो है सब्जेक्ट हो गया, लिंकिंग वर्ब वर्ब हो गई, फिर लिंकिंग वर्ब ऑलमोस्ट अपने आगे क्या लेती है, कॉम्प्लीमेंट लेती है, तो ये आपका आंसर हो गया। क्लियर हो गया भाई, समझ में आ गया अच्छे से। नेक्स्ट देखिए, the phrase the place I live in, यहाँ पे आपको फ्रेज पूछा है, फ्रेज जो है वो फ्रेज है वो कौन सी है इसमें, यानी कि the place I live in ये किस प्रकार के, देखिए a preposition as a modifier, a clause. तो देखिए ये जो है ये क्लोज है, क्लोज जानते हो क्लोज में और फ्रेज में डिफरेंस क्या होता है। क्लोज हमेशा फाइनाइट वर्ब से मिलकर बनेगी और फ्रेज हमेशा उसमें कोई भी फाइनाइट वर्ब नहीं होगी। ये अपने माइंड में अच्छे से सेट कर लेना। Phrase clause, phrase clause, clause में फाइनाइट वर्ब, फ्रेज में कोई फाइनाइट वर्ब नहीं होती है। तो इसका मतलब a preposition as a modifier, तो ये ऑप्शन क्या हो गया, डिलीट हो गया। Neither an adjective nor a preposition as a modifier, ये भी नहीं है, ठीक है। As an adjective as a modifier, ये एडजेक्टिव भी नहीं है। अब ये क्या है, ये कि क्लोज है, ठीक है, ये क्या है, क्लोज है जो एक मॉडिफायर के रूप में है। यहाँ पे होते ना प्री मॉडिफायर पोस्ट मॉडिफायर, जो एम एच एम आपने पढ़ा है, देखा है, सुना है, तो उसके बारे में ये बात बताना चाह रहा है। तो ये जो फ्रेज है the place I live in, तो यहाँ पे ये जो the place जो फ्रेज है वो, ए, सॉरी, ये जो फ्रेज पूरा का पूरा है ये, ये एक क्लोज है और एक ये मॉडिफायर के रूप में इसका यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद में अगला, you can talk as much as you like, इस sentence में ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है, समझ आया? You can talk as much as you like, the sentence is an example of, ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है? एडजेक्टिव क्लोज है क्या? ये एडजेक्टिव क्लोज होती है ना, noun क्लोज, एडजेक्टिव क्लोज, ठीक है, उसके बाद में एडवर्ब क्लोज। तो <clears throat> यहाँ पे ये कह रहा है कि you can talk, ठीक है भाई, as much as you like, as much as you like, तो यहाँ पे how much का रिप्लाई दे, दे रखा है, तो वो हमेशा how much जो है वो क्या कहलाएगी, एडवर्ब क्लोज कहलाएगी। तो इसका आंसर क्या हो गया, एडवर्ब क्लोज। ठीक है, क्लोज वाला जो है हमारा उसमें देखना टॉपिक्स जो है, <clears throat> ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट आता है which of the following has adjective phrase. Adjective phrase, adjective phrase क्या होता है? एडजेक्टिव जो फ्रेज है वो देखिए, राम रेन, यहाँ पे राम ने रेन किया, दौड़ा, Ram ran with a great speed, ये जो दे रखा है वो कौन सा है, एडवर्ब फ्रेज है ये। यहाँ तक राम दौड़ा कैसे, उसका आंसर मिल रहा है विद ए ग्रेट स्पीड। ठीक है, इसका मतलब पूछ क्या रहा है, एडजेक्टिव फ्रेज पूछ रहा है। ठीक है भैया, the chief lived in a house built of stone, in a house, ठीक है, उस घर में रहता है वो, कैसे, बिल्ट ऑफ स्टोन, जो पत्थर का बना है, कैसे घर में, कौन से घर में, उस घर की विशेषता बता रहा है। और एडजेक्टिव फ्रेज वही होती है जो विशेषता बताती है। आंसर सेकंड, समझ आ गया अच्छे से? ठीक है, इन बाजार, ये भी क्या एडवर्ब है, when I was young I thought, तो ये भी एडजेक्टिव फ्रेज नहीं है। हो गया answer number two. That barking dogs seldom bite is not quite true. Noun clause, adjective clause, noun phrase, adjective phrase, adverbial phrase, none of these. तो बताइए इसमें the barking dogs seldom bite, ये जो दे रखा है यहाँ पर ये हमेशा नाउन का काम करेगी। ये वाली फ्रेज जो है वो किसका काम करेगी, नाउन का। ये जो लिंकिंग वर्ब से पहले, यानी कि किसी भी वर्ब से पहले है वो नाउन, noun क्लॉज हमेशा वाट का रिप्लाई करेगी। What, what is not quite true, what is not quite true, the barking dog seldom bite is not quite true. तो आपका आंसर ये हो गया। समझ आया क्या आपको? noun क्लॉज अगर मान लीजिए कोई भी है, यहाँ पे सब्जेक्ट बनाया आपने, ठीक है, और उसके बाद में कोई भी वर्ब या लिंकिंग वर्ब दे दी, तो उसके बाद वाला पोर्शन भी वाट का रिप्लाई करेगा, तो वहीं भी पूरा का पूरा noun क्लॉज ही कहलाएगा, ठीक है। Which has the pattern of subject verb gerund. देखिए which has the pattern of subject verb और जीरंड, तो यहाँ पे आपको पता है जो जीरंड है वो कौन सा जो पैटर्न है वो जो जीरंड का है, सब्जेक्ट का भी है, वर्ब जीरंड क्या होती है, आईएनजी वाली फॉर्म होती है वो जीरंड होती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा इस क्वेश्चन में थोड़ा सा क्या है एरर आ गया है, because इसमें दो आंसर दे दिए साथ में, ब्रदर इंजॉयज और enjoyed playing cricket, playing cricket. तो I think इसमें तो ऑलमोस्ट आपका जो है ये वाला प्लेइंग क्रिकेट जो है ना, जीरंड हमेशा क्या है वाट का रिप्लाई देगी जीरंड भी, तो ही my brother enjoys playing cricket, brother enjoyed, तो ये दोनों हैं, तो थोड़ा सा ये क्या है, ये थोड़ा सा गड़बड़ आ गया इसमें। नेक्स्ट देखिए, my opinion is that he will get good marks, ठीक है, ये क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखो my opinion is that he will get good marks, देखो ये हो गया, ठीक है। तो ये कोई भी लिंकिंग वर्ब, देखो मैंने क्या कहा था कि लिंकिंग वर्ब अपने आगे ऑलमोस्ट कॉम्प्लीमेंट लेता है, क्या लेगा, ऑलमोस्ट कॉम्प्लीमेंट लेगा, और कॉम्प्लीमेंट लेगा तो आपको ये देखना है कि कॉम्प्लीमेंट कौन सा हुआ, सब्जेक्ट नहीं है, ऑब्जेक्ट नहीं है, कॉम्प्लीमेंट ऑफ द वर्ब. तो क्वेश्चन नंबर इसका आंसर थर्ड आ गया, ठीक है। अगर मान लीजिए प्रेडिकेट मानते तो प्रेडिकेट तो फिर पूरा यहाँ से यहाँ तक पूरा होता, वो सिर्फ अंडरलाइन वाला दे पूछ रहा है, तो कॉम्प्लीमेंट ऑफ द वर्ब ये हो गया इसका। नेक्स्ट कह रहा है फोनेटिक जो है रिवाइव, फोनेटिक में रिवाइव, रिवाइव, ठीक है ना, ये इसका फोनेटिक्स ये हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में which of the following is spelled correctly, सही तरीका है वो मीनिंग का वो कौन सा है, एग्जैक्ट वर्ड जो है ना मीनिंग का वो कौन से सही मीनिंग कौन सी है। तो फ्रेटर्निटी जो होती है ना, भाईचारा जिसको भ्रातृत्व जिसको अपन बोलते हैं, उसकी स्पेलिंग क्या होती है, F R A T E R N I T Y. देखिए किस में है ये क्वेश्चन नंबर, ऑप्शन नंबर किस में है, थर्ड में है ये, F R A T E R N I T Y. Fraternity का मतलब भ्रातृत्व है।
Okay, next, the opposite of the word eloquent. Eloquent क्या होता है? भावपूर्ण, सीधा मतलब ऐसा ही इमोशनल जिसको अपन बोलेंगे। तो इसका जो ऑपोजिट है वो क्या होगा? इनआर्टिकुलेट, अस्पष्ट जिसको अपन बोलेंगे, ठीक है। इलोक्वेंट का मतलब साफ सुथरा, भावपूर्ण मतलब जैसे कि कोई भी आदमी अचानक भाव उमड़ाते हैं, इसका मतलब वो साफ सुथरा है, ठीक है। और इनआर्टिकुलेट, इनआर्टिकुलेट का मतलब अस्पष्ट, तो इसका ऑपोजिट वर्ड ये हो गया, ठीक है भैया। मोरबिड, मोरबिड क्या होता है? रोगग्रस्त, मतलब ऐसे ही दुखों वाला जिसको अपन बोलेंगे, रोगग्रस्त होता है मोरबिड, ठीक है। गे का मतलब प्रसन्नचित, ठीक है, हर्ष जिसको अपन बोलेंगे, ठीक है। ग्लूमी, मेलनकली, अनहैप्पी, ये सारे सारे इसके सिमिलर वर्ड हो सकते हैं। आगे ऑपोजिट ऑफ एक्सप्लिसिट। एक्सप्लिसिट का मतलब क्या हो गया? एक्सप्लिसिट का मतलब सुस्पष्ट, स्पष्टवादी, तो इसका ऑपोजिट इम्प्लिसिट। ऑपोजिट क्या हो गया इसका? इम्प्लिसिट। एक्सप्लिसिट का इम्प्लिसिट, तो आंसर हो गया third. Choose the word which is most closely same to the meaning of the given indigenous. Indigenous का मतलब क्या है? अपना स्वदेश का, स्वदेशी, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया नेटिव। नेटिव जो है आंसर नंबर इसका टू, नेटिव का मतलब खुद का, स्वदेशी जिसको अपन बोलेंगे, ओके। उसके बाद में नेक्स्ट आता है आपका what is the synonym of redemption. जो रिडेम्पशन है वो उसका सिनोनिम क्या होता है? तो रिडेम्पशन का मतलब होता है कोई भी चीज़ से मुक्ति, ठीक है। तो रिक्लेमेशन, रिक्लेमेशन का मतलब क्या हो गया? मुक्ति हो गया, कोई भी चीज़ से पुनः प्राप्ति, मतलब वापस लेना किसी चीज़ से, मतलब उससे उसको मुक्त करवा देना। तो इसका सिमिलर वर्ड जो है, सिनोनिम जो है वो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। The word temporal means, temporal क्या होता है भाई? सांसारिक होता है, वर्ल्डली होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका टेम्परल का क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो बी आपका दे रखा है वर्ल्डली, ये इसका आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट वापस आते हैं कि octave and sestet are two main part of. Octave और सेस्टेट होते हैं वो किस चीज़ के पार्ट होते हैं? देखिए आपने सुना होगा कि जो सोनेट होती है वो शेक्सपियरियन सोनेट होती है। तो शेक्सपियरियन सोनेट तो क्या होती है भाई? Divided into three parts and a couplet, तो three part of four line each. But जो पेट्राकन सोनेट होते हैं divided into two part, octave and sestet. Octave has eight line, sestet has six line, it means fourteen line की जो एक सोनेट होती है वो है। तो इसके अंदर देखो ऑप्शन क्या होना चाहिए, all of the above, Spenser, Shakespearean और ये आता है पेट्राकन फॉर्म ऑफ सोनेट। तो आपका आंसर क्या हो गया? पेट्राकन सोनेट, ये वाला इसका आंसर है।
उसके बाद में है ओनोमेटोफिया। ओनोमेटोफिया क्या होता है भाई? ओनोमेटोफिया जो होता है वो कोई भी चीज़ का जो है से सरसराहट वाला जो साउंड होता है ना उसको बोलेंगे, ठीक है ना। जैसे a figure of speech in which formation of words is such whose sound is imitative of the action designated, जैसे इस तरह से आता है ना साउंड, उसको अपन बोलेंगे ओनोमेटोफिया, ठीक है। तो ये वाला इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर फोर। सोलोक्वी क्या होता है? सोलोक्वी, सोलोक्वी होता है ना वो my last duchess, my last duchess के अंदर जो वो होता है ना, जो ड्यूक जो है वो स्पीकर जो है उसको अपनी मन ही मन बोलता है that's my last duchess painted on the wall, ठीक है ना, रॉबर्ट ब्राउनिंग की जो पोइम है ना वो। तो उसमें सोलोक्वी, सोलोक्वी मतलब स्वकथन, स्वकथन का मतलब अपने अपने मन में बोलने वाला। तो देखो इसमें ऑप्शन देखो कौन से हैं, an act of speaking with one person, ठीक है, an act of speaking alone और टू वन सेल्फ, यानी कि अकेले ही अपने आप से, नहीं नहीं ये वो है ना उसमें आपका सॉरी क्या बोलते हैं उसका, शेक्सपियर का वो है ना to be and not to be वाला, होगा कि नहीं होगा वो है ना उसमें, देखो क्या बोलते हैं वो एक आता ना डंकन वाला जो है, ठीक है, उसके अंदर आता है ये, तो वो ये वाला होगा इसमें an act of speaking alone और टू वन सेल्फ, तो इसका आंसर बी हो जाएगा, यानी कि क्वेश्चन नंबर टू जो है, ऑप्शन नंबर टू जो है वो होगा इसका। उसके बाद में आता है I don't know her name. वापस देखिए कॉम्प्लेक्स कंपाउंड ये जो है बहुत ही फोकस है इन पे। तो ऐसे जो सेंटेंसेज हैं वो देखो क्या है, Complex sentence. तो पहले आपको ये पता होना चाहिए कि sentence कौन सा है। तो ये sentence क्या है, I know her name, simple sentence है, ये Complex sentence में बना रहा है। तो Complex sentence होगा I don't know, तो I don't know, I don't know what her name is, what she and her name is. तो इसमें what her name is ये क्या हो गया, इसका Complex sentence हो गया। Complex sentence किससे जोड़ते हैं, डब्ल्यू एच वर्ड से, who she is नहीं है, यहाँ पे सिर्फ नाम पूछा, what her name is, answer third हो जाएगा। समझ आ गया अच्छे से। Mohan is too poor to study abroad, ये भी क्या है, simple sentence का क्या है sentence, simple sentence है, कॉम्प्लेक्स में चेंज करवा रहा है। तो Complex sentence क्या हो गया, मोहन, इसको तो टू टू को तो सो that में चेंज करना सबको पता है। Mohan is so poor that he can not study abroad, ये हो जाएगा इसमें, ठीक है। सिंपल सा ये सबको पता है। सो टू टू को सो that में चेंज करना, सो that को टू टू में चेंज करना, टू टू होते हैं वो simple sentence होते हैं, सो that वाला Complex sentence होता है। उसके बाद में आता है he declared that he was innocent.
He declared that he was innocent, इसको simple sentence में बनाना है। तो देखिए ये पहले तो ये देखो कि ये sentence है कौन सा, तो ये sentence आपका Complex sentence है, दैट ही वॉज इनोसेंट, इस तरह से। तो यहाँ आप इसको जैसे ही सिंपल बनाओगे तो ही डिक्लेयर्ड हिज इनोसेंस, इसमें कुछ भी नहीं दे, ठीक है, ही डिक्लेयर्ड हिज इनोसेंस, ये आंसर ए हो जाएगा इसका। उसके बाद में आता है next, to weather the storm means. अब देखिए ये आपके पास में वो जो आपकी जो है ना ईडियम फ्रेजेस जो हमने हमारे पिछले वीडियो में देखा है, टू वेदर स्टॉर्म मीन्स, इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है भाई टू वेदर द स्टॉर्म, एक जैसे कि तूफान के अंदर अपने आप को बना के रखना, इसका मतलब डिफिकल्ट जो टाइम होता है, ठीक है, to survive in difficult time, ये इसका क्या हो गया आंसर हो गया, to survive in difficult time, कठिन परिस्थितियों में भी सर्वाइव करना अपने आप को। Pull through, pull through, pull through means क्या हो गया? कंट्रोल करना, पुल थ्रू मीन्स कंट्रोल करना, तो इसका जो आंसर होगा वो टू कंट्रोल, नियंत्रण करना, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है a fish out of water, कोई भी मछली है उसको जल से बाहर निकाल दो, इसका मतलब परिस्थितियां जो है वो चेंज हो जाती है ना। तो यहाँ पे face to face with deal death, in want of house, determined to live, determined to live, तो ये नहीं, in a strange situation, in a strange situation, तो यहाँ पे इसका आंसर ये हो जाएगा, इन ए स्ट्रेंज सिचुएशन, अजीब स्थिति बन जाना। ए वाइल्ड गूज सेज, निर्थक प्रयास जिसको अपन बोलेंगे, यूजलेस कोई भी इंटरप्राइज, इंटरप्राइज मीन्स कोई भी प्रयास जो होता है, ठीक है, ए यूजलेस इंटरप्राइज मीन्स कोई भी निर्थक प्रयास जिसको अपन बोलेंगे, ए वाइल्ड गूज सेज। उसके बाद में आगे आता है make hay while the sun shine, नहीं तो कि बहती गंगा में हाथ धोना, ठीक है, make hay while the sun shine, इसका मतलब क्या होता है? तो यहाँ पे आपका बहती गंगा में हाथ धोने का मतलब make maximum use of a given opportunity, make maximum use of given opportunity, आपको कोई भी अवसर दिया जाए उसका अधिकतम उपयोग ही कर लेना, make hay while the sun shine, इसका मतलब होता है। तो ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों देखिए आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जो सीरीज है <clears throat> बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की सीरीज है, ऐसे ही क्वेश्चन है, हमें आपको जो फीडबैक है उसका मैं वेट करूँगा। अगर आपका तैयारी अच्छी चल रही है इनसे तो प्लीज़ अपना कमेंट बॉक्स में अपना जो भी है आप एग्री हो कि नहीं हो, आपको कुछ भी अपने कमेंट बॉक्स में अपने जो फीडबैक वो देना है। Thanks for watching my video.